जी असलाम अलेकूम मेरा नाम उसामा अफीज है तो लास्ट टाइम जो है हमने सारे की सारी जितने भी टूल्स से उनका यूज करना सिखा ठीक है तो आज हमारा जो है प्रोड़क्ट हंडिंग का लास्ट सेशन है ठीक है तो आज मैं आपको जो है कुछ रिपीट भी कर ठीक है अच्छा आगे हमें जो है एमाजोन के उपर सबसे ज्यादा जिस चीज की दुरूद पढ़ने वाली है वह है कीवर्ट ठीक है आपने यूज किये ठीक है फिलो कवर्स है उसके लावा फ्राइंक पान है जिस तरह से मैंने आपको काफिशारी रिसर्स करके आपको द पर आप मुझे स्टेट शो करवाएं आपने टूल्स भी बाय किये ठीक है फिर आपने कुछ रिसर्स की फिर आपने मुझे वैटसेप पर अपने स्टेट बगरा शो करवाए आपने प्रैक्टिस की मैंने आपको टास्क और असाइमेंट वगरा दी इसके उपर आपने वरक अब आने वाला जो क्लाइंट है उसको आप गाइड करोगे के जो राइट की वर्ड है वो कौन सा है वो तो आपको पर प्रोड़क्ट है जो कर डॉब्ड तोबल है और मेरे मुझे इसके उपर रिसर्श करके दिखाओ ठीक है तो आप मेरे लिए राइट की वर्ड कैसे फा जिसमें आप बैग बैग है जैसे बैग किसी पर हो सकते है ठीक है तो इसमें बहुत सारी इक्जेम्पल्स आपके सामने एमाजोन पर शो हो जाएंगी आपको मैं आपको मैं रिपीट कर दूंँ आपको जिस्क भी मार्किट में आओगे उसका आपको बता होना चाहिए Amazon.com USA के लिए है उसके बाद आपने उस कंट्री का कोई भी जो बड़ा सिटी है उसका अपने जिप कोड यहां पे देना है और उसको देने के बाद आपने यहां से ओके कर देना है अड्रेस ठीक है अच्छा उसके बाद आपने जो आपका कीव सारे सामने आगें ठीक है अब आप इसको इस धरेस के मैं रिक है कोई कोई कॉस्ट नही है ठीक है आप यहां पे सामने डिफरेंट रिट्ट स्की कीवर्ड अब यहां पर पता चल रहा है कि कोई बैग है ट्रेवल बैग ठीक है जब आप स्पेसिफिक कीवर्ड राइट करोगे तो आपके सामने वही वाला प्रोड़क्ट आएगा जो आपको चाहिए ठीक है अब लास्ट टाइम क्या हुआ मैंने क्रिस्मिस कुशन कवर्स ह कर रहा कर लेकिं मैं जब करता रहा करता रहा मुझे हम 10 पर बहुता कीवर्ड लेकिन जब मने मजीद रिसर्च की अपने प्रोडक्ट के ऊपर ठीक है रांड आपट को जा कि मुझे पता चला की वर्ड है क्रिस्मिस पिलो कवर्स ठीक है अच्छा इसी तरह से आप भी अपने की वर्ड की जो टाइप है वह आप देख लो अगर कोई ब्रेंड नेम उसके साथ लग के अब जैसे कि मैं आपको कहता हूं इस तरह से क्या है एड़े डास की है आपको शौ होंगे टिक है अगर आप निकी के ट्रैवल वक्स याउट कर रहें तो आप साथ में ब्रेंड नेम भी देख लो कि कहीं वह ब्रेंड के चार से पांच महीने लगते हैं तीन से चार इंवेंटरियां आपकी लग जाती है अपना ब्रेंड नेम सिरफ आपको जो है रेंक करते करते ठीक है तो इसके लिए बेहतर जो एक्जेंपल है आप हमेशे स्पैसिफिक कीवर्ड जो है उसको सर्च करो ठीक है आप जब भी आप प्रिसर्च करो आपको आपके प्रोडॉक्त का राइट कीवर्ड बता होना से लगत है अगर मैं आपको पताओं पहले आपको मैं आगले जो दो टाइपस वो भी आपको जो है एक्सक्रीन कर देता हूं शॉर्ट टेल की वरड है शॉट ने तीन तरहां की चीज़ आती आप ट्रैवल लेदर बैग यहाँ यहां पर यहां पर लैप्टोप बैट बैक आ सकता है अब सकता है लाग टेजिन कीवर्ड ज्यादा दर कौन से ये होता है और शॉट टेल कीवर्डी है ठीक है उसके बाद लॉंग टेल कीवर्ड सब्सक्राइब नि प्लेक करें सब्सक्राइब सब्सक्राइब में किस तरह से ट्रेवल बैकपेक पार विमन्स ट्रैवल अ जैसे कि है आई त्रैल बैक क्या तरह से हैं ट्राॉसर होगा अचा यह आप कोई भी साथ में कोई वेरियेशन अगर साथ में आप लगा लेते हो तो वह जो है लॉंग टेल की वर्ड़ में आता है अच्छा अब यहां पर मैं अगर आपको बताऊं तो सबसे ज्यादा जो यूज होता है वह स्पैसिफिक और शॉट टेल की वर्ड होता है ठीक है ना के ब्रॉड में और ना ही लॉंग टेल की वर्ड में आपको लेगा ठीक है बहुत सारे लोग्रिसर्फ करते हैं वो कह रहे हि mesa और ऐसिे फ़ृक्त नहीं मिल रा राइट कृट बिलते हों जो कि हमारा last time मैंने आपको कहा था कि जब आपकी hunting complete हो जाएगी तब मैं आपको पताऊंगा कि right की right जो strategy है और बहुत ही short way में आपको अच्छा product कहां से मिल सकता है black box से ठीक है wholesale के लिए भी use करते हैं इसको और drop shipping के लिए भी हम use करते हैं ठीक है अच्छा तो आपके पास tools हो होगे आपने bike होंगे ठीक है तो यहां पर मैं आपको लेकिशालता हूं helium 10 की तरफ कि अच्छा आप helium 10 के आउगे dashboard के यहां पर दैश्गोड के ऊपर आके आपने यहां पे black box के उपर click करना है ठीक है अच्छा black box के ऊपर जब आपने click करना है यहां से सब्सक्राइब निकाल सकते हैं तो फाइंड विनिंग प्रोड़क्ट कौन सा है आपने यहां से अपनी मन पसंद जो केटेगरी है वह आपने स्लेक्टर लेनी है ठीक है वह है यहां से मैं आपको बता रहेता हूं कि अगर मैं यहां पर देखूं होम एंड फिच्चन ठीक है और उसके बाद मैं यहां पर अपना जो क्राइटरिय वह यहां पर लिखता हूं पंधली सेल्स कितनी होने चाहिए मंतली रविनियू ठीक है आप मिनीमम जो है फोर थाउजन और ज्यादा से ज्यादा साथ जार यहां पर लिख लेता हूं ठीक है अच्छा प्राइस जो है वह मैंने आपको बताई थी यूएसे मार्किट के लिए पंदरा से लेकर चालिस डॉलर तक ठीक है यहां पर मैं लिखता हूं पंदरा मिनीमम और मैक्सिमम लिखता हूं मैं यहां पर फोर्टी ठीक है अच्छा रिव्यू काउंट मैंने आप से का वहां पर चेनल कर लो जैसे खर्लोंस चेहिकों नहीं करने चाहिए एरिmother की अच्छी प्रोड़क्त के लिए 국 abilities baik से तीस तैने ठीक है इससे जड़ा ना हो इट्थ है अगर तीन सो मिल जते हैं तो वह आपक define प्रोडक्ट है लेकिन आपकी सेल भी उसी साफ से होनी चाहिए ठीक है मतलब कि आपकी सेल एक महिने की 300 प्लस यूनिट होने साहिए ठीक है अच्छा रिव्यू मैं यहां पर लिखता हूं मिनीमम 300 और मैक्सिमम हो जाए 550 तुक्त है अच्छा रिव्यू रेटिंग कितनी होनी चाहिए 3.5 और ज्यादा से ज्यादा 4.7 अच्छा और यहां से मैं इसको सर्च कर देता हूं अच्छा अब यहां पर आपको वह वाली प्रोडक्स नज़र आएंगी जो कर रहा है और देखिया आप negativity आइसके रिव्यू करें मतलब के राउंड अबाउट कोई 30% यह मैश कर गई है ठीक है अच्छा पीएस आर अगर मैं इसका रेखूं तो यह बहुत ज्याद है पीएस आर आपका कम होना चाहिए लेस तेन 20K ठीक है अच्छा मंतली रेविन्यू कितना है इस ताथ 6,000 मैंने आपको कितना बताया था 10,000 से ज्याद होना चाहिए ठीक है मैंने यहाँ पे एक लिमिट पुट की मंतली रेविन्यू की कम क्यों ताके मुझे रिव्यूज के इतबार से अच्छी प्रोड़क्ट यहाँ पर मिल जाए अब मंतली सेल्स हैं 300 प्लस है ठीक है और प्राइस भी इसकी मैश कर गई है ठीक है तो आईए इसको देखते हैं किना आ प्रोड़क्ट है ठीक है अचा इसके उपर मैंने किया और फ्रेग्रेंस निस्ट् делать अगर को प्ताओं तो हेवह बहुत शॉट है нет पिर भी हम चेक कर लेते हैं लेकिन यह कोई राइट इसका कीवर्ड नहीं होगा क्यूंकि इसका टाइटल बहुत चोटा है तो आपको वह वाला प्रोड़क्ट फूनने हैं जिसका टाइटल जो है वन फिफ्टी यानि के वर्ड्स का हो ठीक है अब इसमें काफी सारी प्रोड इसके रिव्यूज यहां पर शोर नहीं हो रहे अब ही हम जिंगल स्काउट से क्या है चेक करते हैं इसको कि जिंगल स्काउट हमें क्या बताता है जिंगल स्काउट जो है डेटा फैस करता है हम एलियम टेंज से भी पूछते हैं एक्स रेज से यहां से भी हमें डेटा पता लग जाएगा ठीक है अच्छा अगर मैं यहां पर देखूं तो इसका एवरिज रेविन्यू यह बहुत ज्यादा है तो जब मैंने इसको सर्च किया जब मैंने इसके स्ट्रैट वगरा देखने शुरू किये तो यहां पर मुझे इसका जो ग्राफ है वो यह बता रहे है कि यह पूरा साल चलने वाला प्रोड़क्ट नहीं है ठीक है इसमें कुछ ही सेलर्स हैं जो के अच्छा रेविन्यू जनरेट करें ठीक है यह देख रहे हैं आप पहले दो जो हैं ठीक है उनमें एक स्पॉंसर है यह एस्पी ठीक है जब भी आपने रिसर्च कर नहीं है एक पीपी से ठीक है अच्छा इनको आपने छोड़ देना है इनको छोड़ने के बार नीचे आपको टॉप टेन नजर आएंगा उनको आपने देख ठीक है अबरेज़ ग्राफ इसका यह कोई खास नहीं है ठीक है अगर मैं टॉप टैन को देखूं तो कुछ का जो है अप करा इस वज़ा से इसको हम जो है रिजेक्ट करते हैं हम किसी और प्रोड़क्ट को देखते हैं यहां से अच्छा इसकी जो मंतली सेल है यह टू जिरो फोर है और इसके जो रिव्यूस है वो इसकी रेटिंग भी काफी डाउन है अच्छा हम कोई और देखते हैं यहां पर और अच्छा मैंने आपके सामने जो शौ़र करटन्स हैं वो मैंने सप्षściया तो सारे इसकी सारे आपको कर्टन्स ही शोग होंगे मेन पेस्ड के जोगे अब यहां में आगर मैं यहां पर लिख हूँ स्पैसिफिक की वर्ड इसका तो शौवर कर्टन ठीक है और जो है शौट टेल की वर्ड यह भी इसका बनता है ठीक है यह पॉलिस्टर अच्छा जो हम शौट टेल यूज़ करते हैं सबसे पहले फिर हम देखते हैं हमें क्या यहां पर मिलत है अच्छा अभी मैं एक्सरेस से इसके जो टेटा है वह मैं फैस करता हूं और मुझे इसके रिजल्ट्स है वह शौट हो जाएंगे अच्छा इसके भी एवरिज रिव्यूज बहुत ज्यादा है ठीक है तो हमें यह कोई राइट कीवर्ड चो है में भी इसमें कोई इशू हो ठीक है तो हम शौवर करटन्स रिखते हैं सिरफ में भी हमें कोई अच्छा रिजल्ट मिल जाए ठीक है तो आप यहां पे अप मेरा यहां पे कीवर्ड चेंज करके बार बार लिखना ठीक है मुझे यह बताता है कि मैं भी मुझे अच्छा प्रोड़क्ट कीवर्ड की वज़े से ना मिल रहा हूँ ठीक है मैंने शौट टेल यूज किया आप मैं स्पेसिफिक यूज करता हूँ अब ही मैं दुबारा इसके स्टेट देखता हूँ तो आप जब भी अपना प्रोड़क्ट करो तो आगे आप किसी को सेल करो तो आप उसको राइट कीवर्ड सेंड कर दो बात में जब आपको पेमेंट करते ठीक है तो आप उसको राइट कीवर्ड दो तो आपको अच्छे स्टेट शोओंगे पहले कितने आ रहे थे रिव्यूस आठ हजार अब ही हैं बारह हजार ठीक है आपका यह वाला जो है ना यह दायरा यह बिल्कुल कंपलीट होने चाहिए टैन बेर टैन तब आपको पता चलता है कि आपको जो कीवर्ड है वो राइट कीवर्ड है ठीक है अच्छा अब शौवर करेंड है अब इसके जो रेवीनियू मैं देखूंँ एक लाक संतर ना सार एवरिज रेवीनियू है अच्छा यहाँ पर मैं देखता हूं कि वाकी यह सभी बता रहे हैं हें टिक है तो यहां पर मैं सबका देख रहाँ कि साथ लाक व्लाघ कितना सब का है ठीक है इसका मतलब है कि अगर मैं इस प्रोड़क्ट को लॉंच करता हूं तो मेरी कितनी इसके उपर अगर मैं आपको बताऊ ना तो तक्रीबन इसके उपर जो मैं एड़र्टाइजिंग में जो पैसे खर्श कर दोंगा तक्रीबन 30,000 डॉलर्स के बाद मैं टॉप 30 जो सेलर्स हैं उन में आ सकूंगा और अपनी दो हजार पीसीज जो है इन्मेंटरी में गवा के सेल आउट करने के बाद वाया पीपी सी या वाया एड़र्टाइजमेंट ठीक है मैं टॉप 30 सेलर्स में आ सकता हूं और जो मेरा रेविन्य हो होगा आफ्टर टू टू थ्री इन्मेंटरी सेल करने के बाद वो तकरीबन कोई मेरा जाके सतर से असी हजार बनेगा यूसे मार्कीट में इस तरह की प्रोड़क्स है हम बड़े सेलर्स के लिए रखते हैं मतलब कि कोई बड़ा क्लाइंट आया है इसके पास बहुत यूज एट लिस्ट ऐसी प्रोड़क्स के लिए तकरीबन दो हजार तक होने चाहिए इस से ज्यादा ना हो ठीक है यह बहुत ज्यादा है ठीक है यहां पर आप इन सब चीजों को जो है एकनोर करें और यहां पर राइट कीवर्ड की जो स्ट्राटीजी इसको आप फॉलो क होगी ठीक है यहां से आपको प्रोड़क्ट की आइडियाज भी मिलेंगे यहां से आपको प्रोड़क्स अच्छी भी मिलेंगी ठीक है तो मैं आपको जो है टास्क दूँगा आप सबने अपनी पिसंद के जो प्रोड़क्स है यहां से आपने धूननी है अपनी पिसंद की वो भी complete होगी ठीक है मैं अगर आपको यहां पर बताओं तो आप क्या करें प्रोड़क्ट हंट करें अच्छे वाला और एक प्रोड़क्ट हंट करके आप उसको sale out करें ठीक है ताकि आपका hands on experience है वो at least 100% नहीं तो 80% तो complete हो ठीक है एक वीक और दो वीक के बाद आप अपने अंदर एक पर जो है उसको फिल करें ठीक है अच्छा यह मैंने आपको बताना था अच्छा उसके बाद जो है revenue calculator ठीक है आप अपने प्रोड़क्ट का जो है किस तरह से आप हिसाब लगा सकते हो कि आपको कितना profit होगा ठीक है अच्छा अब मैंने आपके सामने यहां पर जो है curtains वो उपन किये थे ठीक है स्कॉस करो कि मेरा जो competitor है वो यह लास्ट टाइम किसी ने question पूछा था कि हावे कैसे पर चलेगा हमारा जो competitor है top 10 वो कौन से है ठीक है तो वह आपको ऐसे पर चलेगा अब मैं यहां पर इ सेरी ब्रो में यहां पर मुझे सेरी ब्रो नजर आएगा यहां पर आके मैं अपने जो top 10 competitors हैं उनको देख सकता हूं ठीक है और यह 95% accurate होते हैं ठीक है या आप यहां से भी किसी को target कर सकते हो ठीक है सब्सक्राइब करो कि मैंने यह लॉंच करनी है ठीक है तो मैं इन में से या तो वहां से अपने किसी competitor को target करूंगा या यहां से ठीक है अगर मैं यहां से किसी को भी target कर सकता हूं अगर मैंने इसको target करना है तो मैं कैसे इसको target करूंगा मैं इसके profile open करूंगा ठीक है प्रोफाइल open करने के बाद जाके मैं इसके जो है reviews check करूंगा ठीक है यह तो बहुत ज्यादा reviews है आप suppose करो कि इसके जो reviews हैं वो कई 600 यह 700 के दर्मियान दर्मियान है ठीक है मैं suppose कर लता हूँ 650 के reviews है ठीक है और इसकी जो rating है वो है 4.7 ठीक है अच्छा मैं क्या करूंगा इसके negative reviews reviews read करूंगा ठीक है अच्छा यह आप stars के उपर कलिक करोगे न तो आप इसके reviews read करोगे मैं इसके कोई 100 या डेट सो इसके जो reviews हैं उनको read out कर लूँगा इसके उपर मैं क्लिक करूंगा तो सोरी इसके उपर तो मैं नीचे जो है यह रिव्यूज के उपर जाओंगा यहां से मैं इसके negative reviews भी रिट करूंगा और फाइव स्टार रिव्यूज जो होते हैं वह positive reviews होते हैं जो मैं order कर दूँगा ठीक है अपने supplier से भी मैं गवाऊंगा एक और supplier मैं तीन से चार supplier चाइना में final करूंगा जिसका मुझे sample अच्छा लगेगा मैं उससे 1000 प्रोड़क्स की जो inventory है वह मैं से लेगा हजार पीसीज की सोरी अच्छा अब मैंने इसके positive reviews और negative reviews दोनों read किये मुझे इसका जो फिल पता चल गया मुझे ठीक है कि यह इसका जो color है वो दो तीन बार wash करने के बाद exact वैसे रहता है या नहीं ठीक है और इसमें कहीं पर कोई होल बगहरा तो नहीं है कोई सुराख बगहरा तो नहीं मतलब के कहीं पर quality जो है वो अच्छी नहीं होती ठीक है इसना से यह आपको जो रिव्यूज है यह read करने के बाद आपको पता चलेगा और यहां पर सबसे एहम बात आप रिव्यूज पढ़ने के बाद अपना जो supplier ह है उससे bargaining अच्छी कर सकते हो नेक्स लेक्टर हमारा होगा product sourcing के उपर एक या दो दिन के बाद इसमें मैं आपको product sourcing में सारी bargaining कैसे करनी है आपने supplier से वह आपको बताऊंगा अच्छा अब मैं आपसे कह था कि आपने यह product launch करना है तो आप suppose कर रहे थे यहां पर इसकी यह है इसके उपर 650 reviews है ठीक है अच्छा और यहां पर variation जो है अब तकरीबन कोई यह 15 से उपर है variation जो यह से लट कर रहे है स्पोस्ट कर रहे हैं यहां पर दो या तीन की variation है ठीक है अब मैंने आपको criteria में क्या आप तायत है ऐसी product जिसके उपर चार से ज्यादा variation ना हो उसको आप launch कर सकते हो ठीक है अगर उसके उपर दो की variation है तो well and good है इससे ज्यादा ना हो तो बहतर है ठीक है इससे आपका competition भी कम होगा और आप चल्दी पहले page पर आ सकते हो ठीक है अच्छा यहां पर आ लाइट पिंक कलर है ठीक है इस तरह से आप स्पोज कर लो बाकी आप उनको आप स्पोज नहीं करो बाकी यह जो तीन है पहले वाली इनको आप स्पोज करो ठीक है अच्छा यहां पर आप जो रेटिंग है इसकी 4.7 जो है consider करो इसका जो एक sample है आप इसको order करतो Amazon से ठीक है क्योंकि आप इसको target करने जा रहे हो आप इसको complete करने जा रहे हो ठीक है अपने साथ आप इसकी packaging देखो ठीक है आप इसका जो style of way है जिसमें इसने पैक किया हुआ है जैसे इसने जिस पॉली कवर में इसने अपना जो product है वो आप तक यानिके पहुंच चाया कैसे इसके इस shipment plan में आप लगाते हो ठीक है आप सारी A2Z की packaging चेक करो box की logo की ठीक है इसकी quality की ठीक है उसके बाद आप सीम बैसी ही अपनी packaging बनवाओ अपने supplier से आप बात करो कि I need this type of packaging ठीक है इस type of quality I want to launch in US market on Amazon आप उसको बताओ कि यार professionals ठीक है अच्छा आप A2Z उसके साथ बात करने के बाद सारा आप रेट लो ठीक है अब स्कॉल्स करो मैंने इसको करना है launch ठीक है तो मैं अब देखूंगा कि इसके उपर मुझे कितना profit margin होने जा रहे है ठीक है मैं इसका SN number करूंगा copy मैं आओंगा Google के उपर यहाँ प यहाँ पर यह Amazon revenue calculator पर आया हूं मैं तो अच्छा यह website Amazon revenue calculator ठीक है इसके उपर आप जो अपने product का जो आपने launch करना है तो आप यहाँ पर बेस्ट कर दो और आप यहाँ पर सर्च करो ठीक है जब आप सर्च करोगे तो आपको ऐसे एक जो है वो डेश्पूर्ट निजर इसका ठीक है तो आपने यहाँ पर दो तरहां का होगा item item price और उसके बाद Amazon fulfillment यहाँ पर आपने price लिखनी अब यह कितने का सेल कर रहे है अच्छा इसको अगर मैं देखूं सुरी यह है अच्छा यह है थर्टीन डॉलर्स का सेल कर रहा है मैं इसको जो है 12 डॉलर्स का सेल करूंगा ठीक है अच्छा 12 डॉलर्स मैंने इसकी price लिखती है यहां पर उसके बाद नीचे cost of the product यहां पर आपने लिखना है कि आपको average inventory unit stored cost of the product यहां पर आपने लिखना है कि आपको जो है यह supplier से कितने rate में आपको मिला फिर आपने शिप किया Amazon warehouse तक वहां तक पहुंचने तक इस आपको कितने यानिके charges जो है वह बेहर करना पड़े है ठीक है ship to Amazon यह आप लिखतो यहां पर जिरो प्वाइंट यह आपको supplier बताएगा अगर मैं चाइना से शिप कर रहा हूँ तो एक पीस के ओपर suppose करो मुझे 0.990 यानिके 0.9 जो है डॉलर मुझे अमाउंट जो है supplier ने बताई कि एक पीस के ओपर इतना आपको पड़ रहा है ठीक है अच्छा अच्छा कि उसके बाद जो है यहां पर आपने cost of the product लिखनी है लोगो बनवाने में उसको पैक करने में ठीक है और जो पाइंग प्रैस आपको मिली है स्पोस्क्रों पाइंग प्रैस मुझे मिली है 2.6 टॉलर्स और मुझे उसको पैक करने में और टोटल जो उसके उपर ज मैं profitability calculator मैंने आपको last time बिताया था यहां पर यह वाला मैं सलाता हूं और इसी को मैं ज्यादा follow करता हूं आगर आपको क्लाइंट कहते है कि आप fulfillment जो revenue calculator वहां से आप calculate करके बताओ तो उसका वे यही है आपको जो लोगों की जो प्रैस पड़ी है आपको packaging की जो प्रैस करो और आप उसको प्लस करके यहां पर लिखतो और calculate करो मुझे total जो है 4.7 जो है यह cost of the product पड़ गई ठीक है अब मैं इसको calculate करूंगा तो मुझे यह profit margin बता देगा ठीक है यह मुझे यहां पर profit बता रहे है कि भाई आपको जो है minus 11.44 यानि कि मुझे कोई profit नहीं है इसके मैं माइनस में जा रहा हूं ठीक है अगर मैं यहां पर अपनी जो प्राइस है उसको increase कर देता हूँ तो यह अब मैंने जो है यहां पे cost of the product जो है वह ज्यादा लेखी थी इसलिए मुझे माइनस में बता रहा था ठीक है अगर मैं आपको दाओं तो मुझे मुझे इसके उपर कितनी पचत होगी अगर मैं बारा बारा डॉलर्स के इसको सेल करता हूं और शिप टू एमाजोन मुझे पर पीस जो है जो है मुझे प्राइस पड़ी ठीक है और कॉस्ट ऑफ दा प्रोड़क्ट जो है शिपिंग बगारा लोगो डिजाइन करवाने का पैकेजिंग का टोटल मुझे थ्री डॉलर्स पड़ेगे पड़ेगे उसके बाद जो है एमाजोन कुछ अपनी पीस भी इसमें चार्ज करेगा वह कितना करेगा टोटल फुल्फिल् पे ताकि आपको एक्जेक्ट जो है समझा सके अचा हम इसको करो कि मैं इसको सेल करना चाहता हूं और मैं अपने क्लाइंट को बताऊंगा कि इसके उपर कितना मुझे प्रॉफिट होगा अच्छा यह कितने का सेल कर रहे है यह सेल कर रहे है थर्टी फाइब का तो मैं यहां पर सेल करता हूं इसको थर्टी तरी का ठीक है शिप्ट आमाजोन मुझे जो है 1.6 डॉलर जो है वो पड़ गया अच्छा उसके बाद जो कॉस्ट अप्र प्रॉड़क्ट ठीक है यह आप सेमन कर लो और यहां पर कैल्कुलेट कर दो ठीक है अब यह मुझे यहां पर बता रहे है कि नेट मार्जन आपको रहे है 40 परसेंट और आपको जो डॉलर से होगा तकरीबन कोई साड़े तेरा डॉलर आपको प्रॉफिट होगा ठीक है अगर आपको क्लाइंट आपका कहता है कि भाई मुझे पताओ कि मुझे कितना होगा इसके उपर प्रॉफिट तो आपको प्रोड़क्ट सेल करने से पहले यह तीन चीज़े पता हो इसलिए मैं कहता हूं जब भी आप अपना प्रोड़क्ट सेल करने के लिए जाओ अपने क्लाइंट को तो आपके पास उसी प्रोड़क्ट का सप्लायर ओल्रेडी फाइनल होना चाहिए ताकि आप चाहां पर उसको 180 डॉलर का सेल कर सको ठीक है आपके पास लिस्टिंग कॉ प्रोड़क्ट सेल करोगे तो वहां पे कोई भी उसको डिफेक्ट्स नजर नहीं आएंगे तो इस तरह से वह जब नेक्स टाइम भी उसने कोई प्रोड़क्ट लॉंच करनी होगी तो वह आपके पास ही आएगा कि मुझे कोई और प्रोड़क्ट तो आप ऑनेस्ट परसन ह और आपको वर्किंग करनी आती है ठीक है अगर मैंने आपको लास्ट टाइम जो रिपोर्ट सेंड की इसमें मैंने आपको उताया था कि जो प्रॉफिट मार्चन हमें वहां पे नजर आ रहा था वो हमें प्रॉफिट लॉंच करने के